दोस्तों स्वागत है आपका elegant tutorial के youtube channel पर। आज के इस video में आप class 10 के ncert का chapter 4 quadratic equations में exercise 4.4 के question number 3 का सॉल्यूशन को देखेंगे। तो question number 3 है, is it possible to design a rectangular mango groves whose length is twice its breadth and the area is 800 metre square? If so find its length and breadth. तो सबसे पहले इसके मीनिंग को समझते हैं। तो क्या कह रहा है यहाँ पर कि क्या एक ऐसा आम का बगीचा बनाना संभव है कि जिसकी लंबाई चौड़ाई से दोगुनी हो और जिसका एरिया 800 मीटर स्क्वायर हो। अगर संभव है तो इस मैंगो ग्रोव्स का जो कि रेक्टेंगुलर शेप्स में है तो इसका लेंथ और ब्रेथ क्या होगा। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इसका इक्वेशन हम लाते हैं। तो एरिया हमको दिया हुआ है 800 मीटर स्क्वायर। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे कि सबसे पहले कि ब्रेथ को ना हम लेट कर लिए एक्स मीटर है, let be the breadth of rectangular mango groves is to be x metre. तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन लेंथ क्या हो जाएगा इसका two x metre. Area of rectangle होता है लेंथ इंटू ब्रेथ, तो area is equal to length into breadth. और एरिया कितना दिया हुआ है हमको, तो एरिया दिया हुआ है यहाँ 800 मीटर स्क्वायर। तो 800 इज इक्वल टू लेंथ है टू एक्स और ब्रेथ है एक्स, तो ये होगा two x square. Therefore x square is equal to 800 by two, तो इस तरह से यह हो गया 400। तो इसको हम quadratic equation के फॉर्म में हम पहले लिखते हैं। तो x square minus four hundred is equal to zero. तो क्या ये quadratic equation का फॉर्म है? तो फॉर्म ये quadratic equations का है, a x square plus b x plus c is equal to zero के फॉर्म पर है। तो कैसे? तो यहाँ पर हम इसको ऐसे लिख सकते हैं ना, एक्स स्क्वायर, ठीक है, प्लस जीरो इंटू एक्स अब minus four hundred is equal to zero. तो ये आ गया quadratic equation के फॉर्म में। तो हमको यहाँ पर क्या चीज़ पहले पता करना है, तो पहले तो ये पता करना है कि क्या संभव है कि इस मेजरमेंट से एक रेक्टेंगुलर मैंगो ग्रोव्स पॉसिबल होगा। तो उसके लिए हमको क्या करना होगा कि discriminant निकालना होगा। तो ए यहाँ पर क्या है, ए है यहाँ 1, बी है 0 और सी है माइनस फोर हंड्रेड। तो discriminant का फॉर्मूला क्या होता है, d is equal to B square minus four A C. तो बी स्क्वायर, तो बी कितना है जीरो, तो ये हो गया जीरो, ठीक है, माइनस फोर इंटू ए, तो ए है यहाँ पर वन एंड सी है minus four hundred, minus four hundred. तो इस तरह से ये माइनस इंटू माइनस कितना, तो प्लस, तो ये हो जाएगा फोर हंड्रेड इंटू फोर, तो सिक्सटीन हंड्रेड आया discriminant. इस तरह से ये जो discriminant आया वह सिक्सटीन हंड्रेड आया, जो कि d is greater than zero है। और जब d is greater than zero हो तो इसका मतलब क्या कि ये जो quadratic equations था उसका जो रूट्स था वह क्या था, रियल रूट्स था। और जब रियल रूट्स था तो इसका मतलब ये कि उस डायमेंशन से मैंगो ग्रोव्स को हम बना सकते हैं। इसी में सेकेंड पार्ट था कि हमको लेंथ और ब्रेथ को फाइंड करना था। तो लेंथ और ब्रेथ को हम कैसे फाइंड करेंगे, तो इक्वेशन था x square minus four hundred is equal to zero. तो हम क्या करेंगे कि यहाँ पर लेंथ और ब्रेथ को अब फाइंड करते हैं। तो इसको हम ऐसे तो लिख सकते हैं ना, x square is equal to four hundred, ठीक है। फिर क्या करेंगे, therefore x is equal to ये क्या होगा, इसके ऊपर अंडर रूट, ठीक है, four hundred. Therefore x is equal to, हम इसका रूट फाइंड करेंगे तो क्या होगा, ट्वेंटी प्लस माइनस ट्वेंटी, यानी x का दो वैल्यू आया, एक ट्वेंटी और दूसरा माइनस ट्वेंटी। तो माइनस ट्वेंटी को हम लेंथ में नहीं ले सकते निगेटिव साइन को, तो x जो है वह कितना आया ट्वेंटी, और हम x किसको लेट किए थे, तो x लेट किए थे ब्रेथ को, और लेंथ कितना था टू एक्स। तो इस तरह से जो ब्रेथ हो गया, ब्रेथ ये हो गया ट्वेंटी मीटर एंड जो लेंथ हो गया ये हो गया फोर्टी मीटर।
दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो कृपया लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब अवश्य करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।